hare krishna. रीडिंग मैराथन में आप सबका स्वागत है। हम पढ़ रहे हैं महारानी कुंती की शिक्षाएँ और आज का हमारा टास्क है चैप्टर नंबर 15, जिसका नाम है अनअलॉयड डिवोशन, यानी कि अनन्य भक्ति। आज का हमारा एक ही चैप्टर है, तो स्टार्ट करते हैं आज के चैप्टर के साथ। चैप्टर नंबर 25 और ये है सेकेंड लास्ट चैप्टर, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम है अनन्य भक्ति। आइए श्लोका पढ़ लेते हैं। त्वयि मेऽनन्य विषय मतिर्मधुपते सकृत् रतिम उद-, उद्वह तद् अद गंगाव गंग-, गंगे वैग्यम उदन्वती। ट्रांसलेशन। हे मधुपति, जिस प्रकार गंगा नदी बिना किसी व्यवधान के समुद्र की ओर बहती है, उसी प्रकार मेरा आकर्षण अन्य किसी की ओर न बढ़कर आपकी ओर निरंतर बना रहे। श्रीमद् भागवत 1.8.42। तात्पर्य srila prabhupada, जगत गुरु srila prabhupada की जय। शुद्ध भक्ति की सिद्धि तभी प्राप्त होती है जब सारा ध्यान भगवान की प्रेममय भक्ति की ओर लगा रहे। अन्य सारे स्नेह संबंधी को छिन्न करने का अर्थ अन्य किसी से स्नेह का पूर्ण निषेध नहीं होता। ऐसा संभव नहीं है। चाहे कोई भी जीव क्यों ना हो, उसे अन्यों के प्रति स्नेह भाव रखना चाहिए, क्योंकि ये जीवन का लक्षण है। इच्छा, क्रोध, लोभ, आकर्षण, भावना जैसे जीवन लक्षणों को विनिष्ट नहीं किया जा सकता, केवल उद्देश्य बदलना होता है। इच्छा का कभी निषेध नहीं है, लेकिन भक्ति योग में इच्छा को इंद्रिय तृप्ति के स्थान पर भगवान की सेवा में लगाना होता है। परिवार, समाज, देश इत्यादि के प्रति तथाकथित स्नेह इंद्रिय तृप्ति की विभिन्न अवस्थाओं को में बिना हुआ है, बना हुआ है। जब इस इच्छा को भगवान की तृप्ति के लिए बदल दिया जाता है तो वह भक्ति कहलाती है। भगवत गीता में भी हम देखते हैं कि अर्जुन अपने भाइयों तथा संबंधियों से अपनी इच्छाओं की तुष्टि हेतु लड़ना नहीं चाह रहा था, लेकिन जब उसने भगवान का संदेश अर्थात भगवत गीता सुना तो उसने अपना निर्णय बदल दिया और वह भगवान की सेवा करने लगा। ऐसा करने से वह भगवान का विख्यात भक्त बन गया, क्योंकि सारे शास्त्रों में यह घोषित किया गया है कि भगवान की मित्रता मित्रता करके अर्जुन ने भक्ति द्वारा आध्यात्मिक सिद्धि प्राप्त की। यद्यपि युद्ध शत्रुता अर्जुन तथा कृष्ण का प्रेम अपने अपने स्थान पर थे, लेकिन अर्जुन भक्ति के कारण सर्वथा भिन्न व्यक्ति बन गया। अतएव कुंती की प्रार्थनाएँ भी कार्यों में वैसी ही परिवर्तन की सूचना देती हैं। श्रीमती कुंती एकांत एकांत भाव से भगवान की सेवा करना चाह रही थी और यही उनकी प्रार्थना थी। यह अनन्य भक्ति ही जीवन का परम लक्ष्य है। सामान्यतः हमारा ध्यान ऐसी वस्तुओं की सेवा की ओर आकृष्ट किया जाता है जो अनिश अनैश्वर्य होती हैं अथ अथवा भगवान की योजना में नहीं होती। जब ये योजना भगवान की सेवा में बदल जा बदल जाती हैं, अर्थात जब भगवान की सेवा से इंद्रियाँ शुद्ध हो जाती हैं, तो यह सेवा शुद्ध अनन्य भक्ति कहलाती है। श्रीमती कुंती देवी को इसी सिद्धि की कामना थी और वे भगवान से इसी के लिए प्रार्थना कर रही थी। पांडवों तथा वृष्णियों के प्रति उनका स्नेह भक्ति की सीमा से बाहर नहीं था, क्योंकि भगवान की सेवा तथा भक्तों की सेवा अभिन्न है। कभी कभी भक्ति की सेवा भगवान की सेवा से बढ़कर होती है, लेकिन यहाँ पर पांडवों तथा वृष्णियों के प्रति कुंती देवी का स्नेह पारिवारिक संबंध के कारण था। भौतिक संबंध के भौतिक भौतिक संबंध के संदर्भ में यह स्नेह बंधन माया का बंधन है, क्योंकि शरीर या मन के संबंध बहिरंगी शक्ति के प्रभाव के कारण होते हैं। जब आत्मा अपना संबंध परमात्मा के साथ स्थापित करता है तो वह वास्तविक संबंध होता है। कुंती देवी द्वारा पारिवारिक संबंध छिन्न किए जाने का अभिप्राय यह था कि वह रक्त संबंध को छिन्न करना चाह रही थी। यह रक्त संबंध भव बंधन का कारण है, किंतु आत्मा का संबंध स्वतंत्रता का कारण है। आत्मा से आत्मा का यह संबंध परमात्मा के संबंध के माध्यम से स्थापित किया जा सकता है। अंधेरे में देखना कोई देखना नहीं, लेकिन सूर्य प्रकाश में देखने का अर्थ है सूर्य को तथा न देखने वाले अंधकार को देखना। यही भक्ति योग की रीति है। श्रीमद् भागवतम के पिछले श्लोक में कुंती देवी ने यह प्रार्थना की थी कि हे भगवान, कृपया करके पांडवों तथा वृष्णियों के कुल से मेरा आकर्षण छिन्न कर दें। किंतु भौतिक वस्तुओं के लिए किसी को अपने आकर्षण का परित्याग ही प्राप्त नहीं होता। आध्यात्म मायावादी दर्शन दर्शकों का कथन है, ब्रह्म सत्यम जन मिथ्या। यह जगत मिथ्या है और ब्रह्म सत्य है। हमें इसे स्वीकार हम इसे स्वीकार करते हैं, किंतु इसकी विशेषता बन, बताते हैं। जीवों के रूप में हम भोग चाहते हैं। भोग का अर्थ है विविधता। विविधता के बिना किसी वस्तु का भोग करना संभव नहीं है। ईश्वर ने इतने रंग, इतने रूप क्यों बनाए? विविधता से भोग उत्पन्न करने के लिए, क्योंकि विविधता भोग की जननी है। मायावादी दर्शकों या निर्विशेषवादियों वादी इस विविधता का निषेध करना चाहते हैं, किंतु परिणाम का क्या निकलता है? क्योंकि उन्हें भक्ति स्वीकार्य नहीं है, अतः वे तपस्या करने में कठिन श्रम करते हैं, जिसका कोई स्थायी परिणाम नहीं निकलता। इसकी व्याख्या श्रीमद् भागवतम में एक प्रार्थना में की गई है।
ये नये रविंद दक्ष विमुक्त मनीनस्त्वय अस्त भवद अविशुद्ध बुद्धय अरुणय करिद्रेण परम पदम तथा पतन्ते अधो न नरद्र यस्मद् अंग्रये अंग्रय। हे कमललोचन, जो लोग सोचते हैं कि वे इस जीवन में मुक्त हैं किंतु आपकी भक्ति नहीं करते, वे अवश्य ही अशुभ अशुद्ध बुद्धि वाले होंगे। यद्यपि वे कठोर तपस्या को अंगीकार करते हैं और निर्विशेष ब्रह्म को प्राप्त करते हैं, किंतु वे पुनः नीचे गिर जाते हैं क्योंकि वे आपके चरण कमलों की पूजा की अपेक्षा करते हैं। यह मनुष्य जीवन यह मनुष्य जीवन ईश्वर को ईश्वर से अपना संबंध फिर से स्थापित करने तथा उस संबंध को के अनुसार कर्म करने से के निमित्त है। यहाँ तक कि सामान्य व्यवहार में भी यदि एक व्यापारी दूसरे व्यापारी से व्यापार करना चाहता है तो सर्वप्रथम उसे उनके साथ संबंध स्थापित करना होता है, उसी के बाद लेन देन हो सकता है। इसी तरह पति पत्नी विवाह के द्वारा संबंध स्थापित करते हैं और तब साथ साथ रहते हैं। ठीक ऐसे ही वह मनुष्य जीवन ईश्वर के साथ संबंध स्थापित करने के लिए है। भौतिक जगत का अर्थ है इस संबंध का विस्मरण। इस संसार में कृष्ण भावनामृत का उदय होता है जैसे ही कृष्ण को आधार मानकर कर्म किया जाता है कि भौतिक जगत ना रहकर आध्यात्मिक जगत उपस्थित हो जाता है। स्त्री होने के नाते कुंती देवी का संबंध दो कुलों से था, यही उनकी अनुरक्ति थी। इसलिए उन्होंने इस संबंधों इन संबंधों को छिन्न करने और उनसे मुक्त होने के लिए कृष्ण से प्रार्थना की। किंतु मुक्त होने के बाद वे क्या करेंगी, यही अहम प्रश्न है। किसी काम से किसी काम में नियुक्त व्यक्ति को जब असुविधा होने लगती है तो वह त्यागपत्र देता है। यह त्यागपत्र उचित हो सकता है, किंतु ऐसा करने से वह बेकार हो जाता है, इसके पास कार्य नहीं रहता। तो उसके त्यागपत्र का क्या महत्व रहा। जो लोग हताश तथा जो लोग हताश तथा उद्विग्न रहते हैं वे इस भौतिक जगत का निषेध करना चाहते हैं। वह ये तो जानते हैं कि वे क्या नहीं चाहते, किंतु यह नहीं जानते कि वे क्या चाह रहे हैं। लोग सदैव यही कहते हैं, मैं यह नहीं चाहता, किंतु वे चाहते क्या हैं वे यह वे नहीं जानते। मनुष्य की चाह क्या हो सक क्या हो इसकी विवेचना कुंती देवी ने की है। वे कहती हैं, मेरे सारे पारिवारिक संबंध समाप्त हो जाएं, किंतु आपसे मेरा संबंध पुष्ट हो। दूसरे शब्दों में वह कृष्ण के अतिरिक्त अन्य किसी वस्तु से आकृष्ट नहीं होना चाहती। यही पूर्ण पूर्णता है और यही वांछनीय है।
अनन्य विषय का भावार्थ अनन्य भक्ति है, ऐसी भक्ति जो विचलित नहीं होती। हमें 24 घंटे कृष्ण के प्रति अनुरक्त रहना चाहिए। उस तरह इस तरह हमारा वैराग्य पूर्ण हो सकता है। यदि हम सोच सोचें कि एक ही साथ कृष्ण तथा भौतिक वस्तुओं के अनु, अनु से अनुरक्त रहे तो यह भारी भूल होगी। एक ही साथ हम आग जलाने और उस पर पानी डालने का कार्य नहीं कर सकते। यदि ऐसा करते हैं तो आग कम काम नहीं करेगी। मायावादी संन्यासी इस जगत को त्याग त्याग देते हैं। संसार से वैराग्य लेने का उपदेश देना अच्छा है, किंतु उसी के साथ हमें किसी न किसी वस्तु के प्रति आकर्षण चाहिए, अन्यथा हमारा वैराग्य टिक नहीं पाएगा। हम ऐसे अनेक संन्यासी देखते हैं जो कहते हैं ब्रह्म सत्यम जन्म जगत मिथ्या, किंतु सामान्य किन किंतु संन्यास लेने के बाद वे अस्पताल खोल खोलने तथा उपकारी कार्य करने के लिए पुनः भौतिक जगत में लौट आते हैं। ऐसा क्यों? यदि उन्हों उन्होंने संसार को मिथ्या मानकर उसे त्याग दिया है तो राजनीति, परोपकार तथा समाज सेवा के लिए फिर क्यों लौट आते हैं? वस्तुतः ऐसा होता है होता ही है क्योंकि हम जीव हैं और सक्रिय हैं। यदि हताशवश हम निष्क्रिय बनने का प्रयास करते हैं तो अपना तो अपना प्रयास में विफल होंगे। हमें कार्य हमें कर्मों में लग, लगे रहना होगा। सर्वोच्च सक्रियता का या ब्रह्म सक्रियता तो भक्ति है। दुर्भाग्यवश मायावादी इसे नहीं जानते। वे आध्यात्मिक जगत को शून्य सोचते हैं क्योंकि आध्यात्मिक जगत इस जगत के ही सामान्य विविधता पूर्ण है। आध्यात्मिक जगत में भी आध्यात्मिक जगत में भी घर, वृक्ष, सड़कें, रथ सब है, किंतु वे भौतिक उन्माद से रहित होते हैं। ब्रह्म संहिता में कहा गया है, चिंतामणि प्रकर सद्मसु कल्प वृक्षा लाक्षा कल्प वृक्षा सुरभैरभिपालयन्तं लाक्षावृतैः सुरभैरभिपालयन्तं गोविंदम आदि पुरुषम तमहं भजामि। मैं उन आदि भगवान गोविंद की पूजा करता हूँ जो आध्यात्मिक मणियों से बने हुए एवं करोड़ों कल्प वृक्षों से घिरे हुए घरों में गौओं को पालने तथा इच्छाओं को पूरा करते हैं। उनकी सेवा सदैव लाखों लक्ष्मियों या गोपियों द्वारा बड़े ही आदर तथा स्नेह से की जाती है। आध्यात्मिक जगत में कल्प वृक्ष वृक्ष होते हैं जो मनवांछित फल देने वाले हैं। भौतिक जगत में आम का वृक्ष अंगूर नहीं दे सकता, ना अंगूर की लतर आम। किंतु आध्यात्मिक जगत में यदि हम वृक्ष से आम आम तोड़ें तो उसी समय अंगूर की इच्छा करें तो वह वृक्ष अंगूर दे देगा। उसे हम कल्प वृक्ष कहते हैं। आध्यात्मिक जगत की यह कुछ वास्तविकताएं हैं। इस भौतिक जगत में हमें सूर्य तथा चंद्रमा के प्रकाश की आवश्यकता पड़ती है, किंतु आध्यात्मिक जगत में ना तो सूर्य प्रकाश की आवश्यकता पड़ती है ना चंद्र प्रकाश की, क्योंकि वहां की हर वस्तु प्रकाशवान है। कृष्ण लीला में कृष्ण जब मक्खन चुराने चुराते हैं तो पड़ोस के मित्र माता यशोदा से चुगली कर देते हैं। वास्तव में वह चुगली नहीं कर रहे थे, वह कृष्ण की शारीरिक गुणों तथा हंसी हंसी का आनंद ले रहे थे। उन्होंने माता यशोदा से जाकर कहा, आपका लाडला हमारे घर में आकर माखन चुराता है। हम माखन को अंधेरे में छिपाते हैं जिससे वह देख ना पाए, तो भी वह उसे ढूंढ लेता है। अच्छा हो कि अच्छा हो कि आप उसके आभूषण उतार लें, क्योंकि हमारे विचार से इन आभूषणों के प्रकाश से उसे मटकी ढूंढने की सहायता मिलती है। माता यशोदा ने उत्तर दिया, हाँ, मैं सारे आभूषण उतार दूंगी। किंतु पड़ोसी कहते, नहीं नहीं, यह व्यर्थ है। इस बालक में ऐसा तेज है जो उसे स्वयं प्रकट होता रहता है। वह बिना आभूषणों के ही माखन ढूंढ लेता है। इस तरह यह दिव्य बालक तेजस्वी है। यह प्रकाश कृष्ण के दिव्य शरीर के तेज के कारण है। हम जो भी प्र, प्रकाश देखते हैं वह कृष्ण के तेज से उधार लिया हुआ रहता है। ब्रह्म संहिता में कहा गया है, यस्य प्रभा प्रभवतो जगत जगदंड कोटि कोटि कोटिस्वशेष वसुधै वसुधै विभूति भीनम तद् ब्रह्म निष्कमलम अनंत अशेष भूतम गोविंदम आदिपुरुषम तमहं भजामि। करोड़ों ब्रह्मांडों में असंख्य लोक हैं और इनमें से हर लोक अपनी विश्व रचना के कारण अन्यों से भिन्न है। ये सारे लोक ब्रह्म ज्योति के भीतर स्थित हैं। यह ब्रह्म ज्योति भगवान के शरीर का तेज है जिसकी मैं पूजा करता हूँ। कृष्ण के शारीरिक तेज से लाखों ब्रह्मांड उत्पन्न होते हैं। इस सौर मंडल में सूर्य से अनेक ग्रह उत्पन्न होते हैं और सूर्य प्रकाश से ही ये ग्रह तप्त रहते हैं तथा ऋतुएं बदलती हैं। सूर्य में हम जो भी देखते हैं वह कृष्ण के शारीरिक तेज के कारण है। मायावादी लोग मायावादी केवल तेज को देखते हैं जो निर, निर्विशेष है। इसके अधिक इससे अधिक वह कुछ नहीं देखते। हम हवाई जहाज को आकाश में उड़ते देख सकते हैं, किंतु थोड़ी देर बाद यह चकाचौंध वाली धूप के कारण हमारी दृष्टि से ओझल हो जाता है। हवाई जहाज रहता है किंतु हम देख नहीं पाते। इसी तरह यदि हम ब्रह्म ज्योति को देखने का प्रयास करें तो उसके भीतर देख नहीं पाएंगे। इसलिए ईशोपनिषद के एक मंत्र में ईश्वर से याचना की गई है कि वे अपने तेज को हटा लें जिससे उनका ठीक से दर्शन किया जा सके। मायावादी दर्शक ना तो कृष्ण का साकार कार्यकलापों को देख सकते हैं, ना ही उस लोक को जहां कृष्ण स्वयं सक्रिय हैं। भागवत में कहा गया है, अरुध्य करचिरेण परम पदम तथा परंति अधो नर्दयेतम यस्य मद अनग्रह्य। चूंकि उन्हें कृष्ण के चरण कमल नहीं दिखते, इसलिए तमाम कठोर तपस्याओं के तपस्या के बावजूद उन्हें इस भौतिक जगत में लौट आना पड़ता है। अतएव मात्र वैराग्य से काम सरने वाला नहीं है। हम कृत्रिम रूप से भले ही विरक्त हो लें, किंतु हम पुनः तथाकथित भोक्ता बन जाएंगे। अतः वैराग्य तथा भोग से अतः वैराग्य तथा भोग उस लोक लोलक की भांति है जो इधर उधर हिलता डुलता है। एक और हम मिथ्या ही विरक्त हो, बन, बनते हैं और दूसरी ओर मिथ्या भोक्ता। किंतु उसका इलाज है। यदि हम समुच सचमुच ही इस भौतिक जगत में विरक्त होना चाहते हैं तो हमें कृष्ण भावनामृत के प्रति अनुरक्ति बढ़ानी होगी। मात्र विरक्ति या वैराग्य से काम नहीं चलेगा। इसलिए कुंती देवी कहती हैं, त्वयं मेव अन्य विषय। मैं प्रार्थना करती हूँ कि आपका आपका आकर्षण सदैव कृष्ण के प्रति, उनका आकर्षण सदैव कृष्ण के प्रति बना रहे, वह अन्य किसी वस्तु के ओर ना मुड़े। यही भक्ति यही भक्ति है, क्योंकि जैसा कि रूप गोस्वामी ने उल्लेख किया है, भक्ति भक्ति को अनन्य अमिश्रित होना चाहिए। इस जगत में ज्ञानी तथा कर्मी हैं। कर्मी जन मूर्ख है क्योंकि वे व्यर्थ ही कठिन श्रम करते हैं और ज्ञानी वे लोग हैं जो तनिक ऊंचा उठने पर सोचते हैं, इतना कठिन श्रम, इतना धन तथा भोजन क्यों संग्रह किया जाए और इतनी मिथ्या प्रतिष्ठा। ज्ञानी इस तरह सोचते हैं, किंतु भक्त ज्ञानियों तथा कर्मियों से परे होते हैं। कर्मियों में अनेक इच्छाएं होती हैं और ज्ञानी समस्त इच्छाओं से मुक्त हो लेना चाहते हैं। किंतु इच्छा रहित होना तभी संभव है जब हम कृष्ण की सेवा करने की इच्छा करें, अन्यथा इच्छाओं से पीछा छुड़ा पाना संभव नहीं है। भक्त के रूप में हमने ज्ञान तथा कर्म को कर्म की कोई इच्छा नहीं होनी चाहिए। हमें भौतिक वस्तुओं के प्रति कोई आस, हमें भौतिक वस्तुओं के प्रति कोई आसक्ति नहीं होनी चाहिए, किंतु कृष्ण के प्रति आसक्ति होनी चाहिए। इस तरह हमारी विरक्ति स्थिर हो पा हो सकेगी। हमें अनुकूल ढंग से कृष्ण भावनामृत का अनुशीलन करना चाहिए। अनुकूलेन कृष्ण अनुशीलनम। इसका अर्थ है कि कृष्ण किसी तर, किस तरह तुष्ट हो सकता हो सका चिंतन करना चाहिए। हमें चाहिए कि गोपियों की तरह सदैव कृष्ण का ही चिंतन करें। गोपियों का कृष्ण भावनामृत परिपूर्ण था, क्योंकि उनमें कृष्ण को प्रसन्न करने का प्रयास के अतिरिक्त अन्य कोई इच्छा नहीं थी। यही पूर्णता या सिद्धि है। अतएव श्री चैतन्य महाप्रभु की संस्तुति है, रमया का चिंत दुपासना व्रज वधु गणेन या कल्पिता। भगवान की पूजा करने के लिए गोपियों द्वारा अपनाई गई विधि से उत्तम विधि नहीं है। गोपियों में कृष्ण को तुष्ट करने के अतिरिक्त अन, कोई अन्य इच्छा नहीं थी। सारी गोपियां, यहाँ तक कि वृद्धा गोपियां, यशोदा तथा उनकी सखियां उनको तुष्ट करने का प्रयास करती और उसी तरह वृद्ध गोप या नंद महाराज तथा उनके मित्र, वृंदावन के बालक तथा बालिकाएं दोनों ही जो कृष्ण के स्वयं स्वयं यसक थे, उन्हें तुष्ट करने का प्रयास करते। हर प्राणी कृष्ण को तुष्ट करना चाहता, यहाँ तक कि वृंदावन की गौएं, फूल, फल तथा नदियां भी। इसलिए ऐसा इसलिए है क्योंकि वृंदावन की हर वस्तु आध्यात्मिक है, कुछ भी भौतिक नहीं। हमें आध्यात्मिक तथा भौतिक के भौतिक के अंतर को समझना चाहिए। भौतिक वस्तु में जीवन के लक्षण नहीं रहते, किंतु जो आध्यात्मिक हैं उनमें जीवन के लक्षण रहते हैं। आध्यात्मिक तथा भौतिक दोनों ही जगतों में वृक्ष जीव के रूप में हैं, किंतु यहाँ के वृक्ष में जीवन लक्षण उपस्थित रहते हैं। मनुष्य जीव हैं और आध्यात्मिक जगत में जगत के भक्त भी जीव हैं, किंतु वे मनुष्य जो कृष्ण भावना भावित नहीं, उनमें जीवन का लक्षण अनुपस्थित रहते हैं। वस्तुतः कृष्ण चेतना के अतिरिक्त कोई अन्य चेतना नहीं है और वह चेतना आध्यात्मिक है। इस तरह इस भौतिक जगत में भी यदि हम अपनी कृष्ण चेतना में वृद्धि करते हैं तो हम आध्यात्मिक जगत में रह रहे होंगे। यदि हम मंदिर में रहते हैं तो हम आध्यात्मिक जगत में रहते हैं, क्योंकि मंदिर में कृष्ण चेतना के अतिरिक्त कोई अन्य कार्य नहीं रहता है। कृष्ण के लिए और ढेर सारे कार्य रहते हैं। जो लोग कृष्ण भावनामृत में विधि विधान के विधि विधानों का कठोरता से पालन करते हैं, वे भौतिक जगत में नहीं प्रत्युत आध्यात्मिक जगत में रहते हैं। हम अपने को न्यूयॉर्क, लॉस एंजलिस या अन्यत्र कहीं रहना सोच सकते हैं, किंतु वस्तुतः में हम वैकुंठ में होते हैं। यह सोचने का प्रश्न है, एक खटमल तथा गुरु दोनों एक ही आसन पर बैठे हो सकते हैं, किंतु गुरु की चेतना विकसित है और खटमल में नहीं, इसलिए दोनों भिन्न भिन्न हैं। दोनों एक ही आसन पर क्यों ना हो, किंतु खटमल खटमल रहता है और गुरु गुरु। भले ही दशा दशाकाश में उन, उनकी स्थिति एक हो एक हो, जिस तरह हम भौतिक जगत में आध्यात्मिक जगत में होने होते हैं, किंतु यदि हमारी कृष्ण चेतना प्रबल है तो हम भौतिक जगत में नहीं होते।
इस तरह केवल सांसारिक वस्तुओं का त्याग या वैराग्य अपने में पर्याप्त नहीं। वैराग्य सहायता सहायक हो सकता है, किंतु पूरी तरह से नहीं। जब हम कृष्ण के लिए आसक्ति बढ़ा ले, लेंगे तो हमारा वैराग्य पूर्ण है। जब हम कृष्ण के प्रति अनुरक्ति बढ़ाते हैं तो भौतिक जगत के लिए आसक्ति में स्वतः स्वतः ह्रास आता है। कृष्ण तथा भौतिक जगत दोनों दोनों के प्रति आसक्ति साथ साथ नहीं चल सकती। यदि कोई स्त्री दो पुरुष दो पुरुषों, अपने पति तथा जारपति के प्रति आसक्त रहती है तो वह उन दोनों के प्रति अपनी आसक्ति को स्थिर नहीं रख सकती। जारपति के लिए उसकी आसक्ति बढ़ जाएगी। यदि वह पति के घर में अच्छी तरह से कार्य करती रहती है किंतु उसका मन जारपति में लगा रहता है और वह सोचेगी, मैं आज रात में उससे कब मिल पाऊंगी। इस तरह यदि हम कृष्ण के लिए अपनी अनुरक्त आसक्ति को बढ़ा लें तो इस जगत से वैराग्य स्वतः ही हो जाएगा। इस तरह कुंती देवी कृष्ण से प्रार्थना करती हैं कि वे उन पर कृपा करें जिससे वे अपनी उनके प्रति अनुरक्त बने। हम कृष्ण कृष्ण कृपा के बिना कृष्ण के प्रति उनकी अपनी अनुरक्ति नहीं बढ़ा सकते। हम कृष्ण कृपा के बिना भक्त नहीं बन सकते। इसलिए हमें कृष्ण की सेवा करनी होगी क्योंकि वे सेवा से तुष्ट होते हैं। कृष्ण को किसी की सेवा नहीं चाहिए क्योंकि वे अपने में पूर्ण हैं। किंतु यदि हम प्राणापण से तथा निष्ठापूर्वक से उनकी सेवा करते हैं तो उनकी कृपा से हम प्रगति कर सकते हैं। सेवे मुखे ही जीवदो स्वयमेव स्फुरतद्य। ईश्वर स्वयं हमारे समक्ष समक्ष प्रकट होंगे। हम ईश्वर को इन भोथरी आंखों से नहीं देख सकते तो फिर हमें हम उन्हें कैसे देख सकते हैं। प्रेम अंजन छुरंती भक्ति विलोचनेन संता सदैव हृदय हृदयेषु विलोकयन्ति। ब्रह्म संहिता में कहा गया। हमें अपनी आंखों में प्रेम का अंजन लगाना होता है, तब कृष्ण अपने को प्रकट करेंगे, कृष्ण हमारे समक्ष आएंगे। जब ध्रुव महाराज तपस्या कर रहे थे और अपने हृदय में विष्णु के स्वरूप का ध्यान कर रहे थे तो सहसा विष्णु अंतर्ध्यान हो गए, जिससे उनका ध्यान टूट गया। आंख खोलने पर ध्रुव महाराज ने विष्णु को अपने समक्ष देखा। ध्रुव महाराज की ही तरह हमें सदैव कृष्ण का चिंतन करना चाहिए। जब हमें सिद्धि सिद्धि प्राप्त हो जाएगी तो हम अपने समक्ष कृष्ण को देख सकेंगे। यही सिद्धि है। हमें जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, हमें उपयुक्त समय की प्रतीक्षा करनी होगी। कृष्ण का दर्शन पाने के लिए उत्सुक होना अच्छी बात है, किंतु यदि वह तुरंत नहीं दिखते तो हमें निरुत्साहित नहीं होना चाहिए। यदि कोई स्त्री विवाहित होने के बाद तुरंत बच्चा चाहे तो उसे निराश होना पड़ेगा, किंतु बच्चा का पा बच्चे बच्चा पा लेना संभव नहीं, उसे प्रतीक्षा करनी होगी। इसी तरह हम यह आशा नहीं कर सकते कि हम कृष्ण भावनामृत में लगे हैं तो उन्हें तुरंत कृष्ण दिख जाएंगे। हमें विश्वास रखना होगा कि वे हमें दिखेंगे। हमें दृढ़ विश्वास होना चाहिए कि चूंकि हम कृष्ण भावनामृत में लगे हुए हैं, अतएव हम हमें कृष्ण का साक्षात्कार होगा। हमें निराश नहीं होना है। हमें अपनी कृष्ण भावना भावित गतिविधियों विधियां चालू रखनी चाहिए। एक ऐसा समय आएगा जब हम कृष्ण को उसी तरह देख सकेंगे जिस तरह कुंती देवी अपने समक्ष देख रही थी। इसमें कोई संशय नहीं है। भगवद गीता में कहा गया है कि यदि कभी कृष्ण व्यक्ति दुराचरण दुराचरण करता पाया जाए, किंतु यदि वह स्थिर भाव से कृष्ण की सेवा करता है तो उसे संत पुरुष ही मानना चाहिए। कभी कभी अमेरिका या यूरोपीय भक्तों की निंदा की जा सकती है, क्योंकि वह कभी कभी भद्दी भूलों भूलें कर सकते हैं जो भारत के प्रचल प्रचलित अर्च विग्रह की पूजा विधि से भिन्न हो हो किंतु जो भी भगवत गीता के अनुसार उन्हें संत रूप में ही मानना चाहिए। अ, हमें कृष्ण की निष्ठापूर्वक सेवा करने में अपने मन को एकाग्र करना चाहिए तथा यदि कुछ त्रुटि भी होगी तो कृष्ण उसे क्षमा कर देंगे। रूप गोस्वामी कहते हैं, तस्माद् केन केनाप युत्पायेन मन कृष्ण निशेषयेत। सर्वप्रथम हमें अपने मन को कृष्ण पर स्थिर करना चाहिए, तब अन्य विधि विधानों का पालन करने की क्षमता स्वतः आ जाएगी। प्रारंभ में हमें कृष्ण के चरण कमलों पर अपने मन को स्थिर करने का भरसक प्रयत्न करना चाहिए, तब अन्य सारी बातें अपने आप ठीक हो जाएंगी। किंतु देवी कुंती देवी कृष्ण को मधुपति कहकर संबोधित करती हैं। कृष्ण के सहग्र सहस्त्रों नाम हैं। मधुपति नाम यह बतला बताता है कि उन्होंने उन्होंने मधु नामक असुर का संहार किया था। कृष्ण भावनामृत नदी की तुल्य है, किंतु यह कोई साधारण नदी नहीं है। यह गंगा नदी की सम, के समान है जो अत्यंत शुद्ध है। कृष्ण से सीधे सम, संबंध है। कुंती देवी प्रार्थना करती हैं कि जिस प्रकार गंगा नदी समुद्र की ओर प्रवाहित होती है, उसी तरह उनका आकर्षण कृष्ण के चरण कमलों की ओर स्वतः सतत प्रवाहित होते रहे। अतः अन्य भक्ति कहला अनन्य भक्ति कहलाती है। यह अनन्य भक्ति कहलाती है। इस तरह कुंती देवी प्रार्थना करती हैं कि कृष्ण के प्रति उनका आकर्षण निरोध प्रवाहित निर्विरोध प्रवाहित होता रहे।
सो, ये आज का टास्क होता है यहाँ पे समाप्त। और इस चैप्टर का अगर हम एक समराइज करके देखें तो इसमें हमें क्या देखने को मिला, क्या समझने को मिला कि तात्पर्य में srila prabhupada कह रहे हैं कि एक जो जीवात्मा है वो एक मनुष्य के शरीर में अगर है या किसी अन्य किसी के शरीर में भी है, वो क्या है, चेतना, चेतन है, वो चेतना है उसमें। और उस चेतना के अकॉर्डिंग वो क्या करते हैं, उसी के अकॉर्डिंग वो का, कार्य करते हैं। जैसे अगर हमारी आइज़ हैं तो आइज़ का क्या काम है, देखना। नाक का काम है सूंघना, टंग का काम है टेस्ट करना, और आँखों का, न, कानों का काम है सुनना। तो उसी प्रकार से जो जितने भी हमारी सेंसेस हैं उनका काम है, उनका एक पर्टिकुलर कार्य दिया गया है। तो इन सब ये जितने भी कार्य हैं इनसे हम भगवान की सेवा कर सकते हैं। जैसे एक भगवत गीता में एक पिक्चर आती है जिसमें अ, पांच सेंसेस, मतलब एक पांच घोड़ों अ, घोड़े का मतलब ये दिया गया है। एक पिक्चर है जिसमें फाइव सेंसेस को घोड़े का शेप दिया गया है कि अ, घोड़े की तरह, एक रथ की तरह ये शरीर और फाइव सेंसेस क्या है उसमें ल- अ, घोड़े की तरह है। तो वो सारी अगर फोकस्ड रहेंगी, लाइक अगर एक रथ चल रहा है, वो अगर एक घोड़ा इधर जाएगा, एक इधर जाएगा, कहीं और जाएगा, तो रथ क्या हो जाएगा, अपनी डेस्टिनी पर नहीं पहुंच पाएगा। लेकिन अगर वो सारी सेंसेस क्या होंगी, फोकस्ड होंगी, तो क्या होगा, हम अपनी डेस्टिनी पर बहुत आसानी से पहुंच सकते हैं। उसी प्रकार हमें अब srila prabhupada बता रहे हैं कि हमें फोकस्ड कैसे रहना है। जैसे उम, महात्मा गांधी बताते हैं कि बुरा मत देखो, बुरा मत सुन बोलो, बुरा मत सुनो। लेकिन हमारी सेंसेस हमें कार्य करने के लिए दी गई हैं, उनको सीज करने के लिए नहीं दी गई हैं। आंखों को हम हमेशा आंखें बंद करके नहीं रह सकते, उससे हमें कुछ ना कुछ तो देखना ही होगा। तो भगवान ने इतना सुंदर संसार बनाया है, उसके साथ साथ भगवान की इतनी सुंदर अ, मूर्त है, इतनी सुंदर विग्रह होते हैं, इतने सुंदर सुंदर पिक्चर्स होते हैं, हम उनका दर्शन कर सकते हैं। तो हम हमें सेंसेस को सीज करने के लिए नहीं बता रहे हैं srila prabhupada या कोई भी वैष्णव आचार्य, हम हमें सेंसेस को अच्छी डायरेक्शन में लेके चलना है। तो उसी प्रकार अगर हम आंखों से भगवान का दर्शन करते हैं, अ, अपने टंग से भगवान का प्रसाद पाते हैं और कानों से अगर हम भगवान का श्रवण करते हैं, तो हम उस डेस्टिनी पर जो कि हमारी अल्टीमेट डेस्टिनी है कि भगवान के धाम पहुंचना, तो ये रथ जो है हमारा बहुत अच्छे से वहाँ पे पहुंच सकता है। तो जब हमारा फोकस होगा हमारे पाथ पर, तो हम बहुत अच्छे से पहुंच सकते हैं। फोकस से रिलेटेड एक और चीज़ मुझे याद आ रही है, जिसे उम, हम बचपन में अगर आपने भी देखा होगा, एक हैंड लेंस होता है। तो उसको हम क्या करते थे, अ, सूर्य की अ, रोशनी में लेके एक पेपर रखते थे और उसके ऊपर उसका क्या करते थे, फोकस बिठाते थे, एक जगह फोकस बिठाते थे। ऐसे जब धूप अ, मतलब सनलाइट होती है तो ऐसा नहीं है कि हर जगह आग लग जाती है, नो। लेकिन जब हम हैंड लेंस लेते हैं या कोई भी ऐसी जहाँ पे वो लाइट्स को कन्वर्ट कर सके, तो वहाँ पे क्या हो जाता है, आग लग जाती है। जैसे हम मैंने मैंने भी पर्सनली बहुत प्रैक्टिकल किया है इस चीज़ पे। अ, तो वो पेपर जो था वो जल जाता है। वो क्यों जल जाता है? क्योंकि उस पर फोकस रहा है। तो उसी प्रकार से हमें बहुत फोकस रहना है। महारानी कुंती भी यही कह रही हैं कि मेरे आपके प्रति अन्य कोई फोकस नहीं होना चाहिए कृष्ण, ताकि मैं आपके चरण कमलों को प्राप्त कर सकूँ। और वो बहुत अच्छी शिक्षाएँ देती हैं हमें गोपियाँ। गोपियों का जो भी कार्य होता था उनका, वो जो भी कार्य करती थी उनका, लेकिन क्या होता था, केंद्र बिंदु उनको होते थे कृष्ण। तो इनसे हमें यही शिक्षा लेनी है और इन्हीं शिक्षाओं को हमें अपने जीवन में इम्प्लीमेंट भी करना है, ताकि हम लोग भी उनकी तरह उनकी तरह भगवान की सेवा कर सकें। So that's it for today. Hare Krishna.